सश्रिकार फ्रेंड्स, वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल, टॉपर्स वर्ल्ड, ए वीडियो पंजाबी चैया, इस वीडियो इस पंजाबी लेंगविज, और इस वीडियो में गल करन जा रहे हैं कि कि में असी थोड़े जे एफट्स करके, थोड़े जी कोशिश करके ते अपने रीडिंग चोओं कि में चार बैंड या सब्ले चार बैंड ले जा सकते हैं, दोस्तों अगर तो अन्नू टाई बैंड ही सिर्फ चाहिए देहां, ताँ ये बिना मेनद किते हैं, तुके लगाके भी आ सकते हैं, तेन बैंड तक भी तुसी थोड़ा जा समझधारी व दमी हो जानगे, हाँ जी, साड़े तेन तो लेके चार या साड़े चार तक अगे तो थोड़ी मेनद करनी पेंदी हैं, थोड़ी जी मेनद कोई जादा नहीं, देखो, ग्यारा तक तुसी अराम ना अगर तुसी बिना पड़े पेपर कर देओ, और जिस तरीके ना तो नमे जादे ले कोई जादा एफर्ट्स नहीं करने, इस वीडियो नो त्या अनल देखे हो, शुरू तो लेके एंड तक ते फेर ही तो अनुसारी गाल्दी समझ लगनी जे, वच्छ काये जे वीडियो चाड़ देती या काड़ देती, ता हो सकता है कि कोई इंपोर्टन गाल्द तुसी मिस कर लो, उनमे तो अनुसे बूत ना दसांगा, एक इमे होगा, दोस्तो ये मेरे को जरी किताब है, आइल्स जनरल ट्रेनिंग, कैंब्रिज दी बुक है, नंबर 14, और इस बुक दे वेचे जेड़े टेस्टन है, और असल एक्जाम वेच पुछे जा चुके ने, म बहुत ही कट मेने देनाल बैंड की में ले जा सकते हैं, तो ये तो अडिकोले कताब एगी है, तो वदिया कहला है, तुसी यो कताब नो खोल सकते हो, मेरे को एक रीडिंग टेस्ट फोर, उदे जवाब ने, और इद विच मैं तो नहीं समझाओं दी, कोशिश करेंगा, कि म असी, 68 लगा के, जुगार लगा के, अपन साथा ठांसर ठीक कर सकते हैं, तो तुसी ये ते देखो, ते अनल नो तो लेके, 14 तक साडिकोल जाए, जवाब ने, ट्रू-फाल्स विच ने, और एक ते ती तो लेके, 40 तक, ट्रू-फाल्स ने, और इना दिकोल गिंती बन दिय तेन ते तेन शे, ते, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14, चौधा क्वेस्चन ट्रू-फाल्स दे, अज कल जड़े आरे हैं ना पिपरां देवेच, एक्जैम देवेच, लगबग 14, 12, 14 जड़े ट्रू-फाल्स ने ये ते वेच अपन की स्कीम लगा सकते हैं, ते जाहता तुहीं सारे ट्रू पर देव, जा सारे फाल्स पर देव, ते जे मल्स तुहीं सारे ट्रू पर देव, ते तीस देखो, 1, 2, 3, 4, 5, 6, तड़े 6 जवाब जड़े आ, वो ट्रू सही हो जाने हैं, चोधा मिच्चों, ते जे तुसी फाल्स पर देव, 1, 2, 3, ते 4 ठीक हून देए ज़्यादार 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 ठीक है जी तो ए पांच आंसर तो आड़े बिना पड़े आ जान दे है इस तो बाद जेड़े होर जेवें के multiple choice जहां जेड़े जवाब असी A, B, C, D लीचे देने हूं दे है वो दे वेचे भी को जहां तक तुके लगे जान दे है जीवें के मैं अपने तजर्बे नाल एक न आपके जातार आंसर जहां ते A हूं दे याँ D हूं दे है यह कोई पकीश और गल नहीं है पर तजर्बे दी गल है तो मैं इते मान के चल दा है कि D, 1, 2, 3, 3, 3, D होगे तो ते ताड़े 5, 3, 8 ठीक हो जान दे ऐसे तरह बिना पड़े है ठीक है जी उस्तों इलावा कुछ हो और क्वेस्चन भी उदे नहीं जिस तरह आप ब्लैंक्स हो सकती है नहीं फिलिंग दी ब्लैंक्स खाली तामां पर हो तो उदे वेचे थोड़ा जा अगर तो इसे दिमाग लगाओ तो दो तेन ब्लैंक्स ठीक कर सकते हो पर मैं फिल हालक कटो कट आठ दी गालक करता हूं त क्वेस्चन टूफ आलस वाले बारा या चौबदा नहीं है काट आजान दे नहीं फिर उदी था ते कुछ होर क्वेस्चन भाद होन गे जी में हो सकता के खाली थामा आजान या या येस नो आजाए जहां कोई हैडिंग मिलाने होन ओ आजान दे या तो जी हो आजान गे तो उद्रों ए ते डी दी गिंती भी बच जाएगी तो आज ठीक है जी तो कुल मला के फिर आपा इत्थे मालो तुसी साथ भी ठीक कर देओ छे ठीक कर जान देओ ते टाई थाड़े बढ़ जान दे होन जी अपा थोड़ा ज़द माग लड़ा डाली है कि असी है मैं के चल दा और अधि पहुंचनले की करना पएगा अठासा डे उद्रा जान दे है एक यह दोसको रुदा लागे तिन बैण दे पहुंचन जांगे क्योंकि और रेंज आगी है नौ तो ग्यारा दे बचकार दी ते इत्ते पहुंचन जांगे एदे ले की करना पवेगा एदे ले इसा लबना हो दा not given आप उसे test दिखाल कर दिया देखो एक, दो, तेने ते चार not given है जो तुसी थोड़ी बहुती मेनत करके विच्छों दो भी लबलो तुसी तो score the level है अगले step ते पहुंचानदा है जानि तेने ब्रैंड ते पहुंचानदा तो उन्हों not given करना की है दिखो reading in the total time एककंट आया ते सिद्धे तुक्य मार के तुसी पांज मेंट चे वेल ले हो जाओगी अपन जे थोड़े चे efforts पहर लिए जा मेनत मार लिए तो यह आपन ज्यादा score ले साकते है जी में क्या question है the number of driverless buses has increased steadily since 2015 मालो तो अनू लाइन दी समझ नहीं लगी अपनी अंगरेजी ज्यादा भी का अनू समझ नहीं लगी पर तुसी यह 2-1-15 दे समझ सक देो यह 2-1-15 नू लबणा शुरू कर दो पहरे विच तो मैं खुट पहला अनू सारा चाती मारी यह इसी ताके कि मैं समा बात सके तो मैं इन्नों 2015 इत्थे मिले हैं उन 2015 दे आलेदवाले दे जड़े शब्द ने words ने देखो तो आलेदवाले जड़े words ने कुछ हो और ही लिखे ने वर्ड्स ओन ही आगे कि जड़े questions देते रिए question चित की गया number of driverless buses ना उते driverless या ना buses या ना increased या ना steadily गया तो एसा उन्नों बड़ा ही सोखा पता लागया कि ये की है गया not given तो आटा एक स्कोर एस तरहीं वाद गया दूजा तरीका की है गया हो और not given लबण दा कि कोज question जड़े हुँ दे ना जन्ना चे लिखिया होए only ठीक है जी जा जन्ना दे वे चन्ना more than lesser than ही दा लिखिया होए जाने के तुलना कीती है comparison कीता होए जहां लिखिया होए as compare to ता ए तो अटनू थोड़े लबने सोखे है ए वर्ड्स लिखिया होँ जहां as long as या as कल्ला ही लिखिया होए ता एस तरीके दे जैड़े question हो देना हो वो ज़्यादा तर 100% तर नहीं मैं कहनदा पर ज़्यादा तर 90 तो लेके 95-95% तक है chances हो देया कि वो भी not given हो देया ठीक है जी तो इस तरीके देना हमाँ पूरे set वे जो not given लब सक देया ओदे नाल जेड़ा main word जेड़ा कोई तरीक हागी कोई नाम लिखिया है उन देखो इस ते जेड़ा first world war तर जे तुसी first world war विचो फोलो होता नो लब गया एदा मतलब है या कि कोज chances है गए जहां दे true होगा या false होगा ठीक है जी तो आले देवाले दे हो और भी words देखो जे as it is जी ता नो मेल जान दे words ते true है जोदे विचो कोछ फर्क पाया कोई गाल दे विचो फर्क पाया इस ते फिर समझ दी गाला है इंदी English थी जे तो आड़े कोई समझ दा लेवल है तो फिर तुसी chance लो नहीं है तो फिर तुसी सारे true लगा दो और not given वाले विचोंचा ती मार के देखो कि जे जरता नो कोई main word वे चुनल आप जान दा है और ओदे आले दे वाले जे एज़ना दे words है गे नहीं तो फिर वो not given हो जुगा इस तरह ना लगी होगा कि तो आड़े जड़े जड़े दो तेन score जड़े नहीं तरह चले जानेंगे तो इसी तरह ही तुसी yes no not given चिकार सक अदे विच्वों जां फिर तुई A ते टिका लगाया करो ते जान D ते टिका लगाओ जे 5 शे क्वेस्चन ने दे आदे हैगी या ते वे अदे सामने मिलको जड़ा पैसे जाए ते 5 वेस्चन अपना multiple choice देने ते पंजा दे विच्वों कटो कटो 2-3 तरह ही जानगे A जान D ते उपर तुसी निशान लगाऊना तो जड़ी मैं हूंगल कीती तुआ डिन गाल के तुसी मल्टीपल च्वाइस और दिविच A जांड D ते नौट गिवन वाला सिस्टम कर लेने हो, दोक नौट गिवन वारे लब लेने हो ते फिर तुसी S लेवल नौ कवर कर जोगे, तुसी S लेवल दे बड़े अराम ना, तेन बैंट तुसी ही ले जा सकते हो ठीक है जी हूं लगी आए नदे सिस्टम 12 तो 14 वेच स्कोर कितना लेगी है जी तुसी 11 ले सकते हो तो 12 भी ले सकते हो ये दे वेच कोई जादा होन एफर्ट्स करन दी लोड नहीं है होने चकी करना पएगा तुँ अनू कि जड़ा-जड़ा सब तो पहला सैटना दा क्वेश्चन्स दा वो बहुत सोखा होन दा जी में कि ए मेरे कोल पहले है पहला सैट है ये दे वेच एक तो 8 क्वेश्चन है और अठान दे वेच्चों तुसी अगर दो हफ़ते वी अद्दा-दा केंटा त्यारी करो ना रीडिंग दी सिर्फ 14 दे अद्दा-दा केंटा वी तो तुसी इन्ना 8 क्वेश्चन दे वेच्चों राम ना चार ठीक कर सकदे तुसी मेरी काल दा जखीन करो तुसी चार ठीक कर सकदे थोड़ा प्रोसा रुखू मैं तो नोह नहीं दर सदा है ऐती अगर दिस वॉल्ट वॉल्ट दा तो नो पाता है ये विल्लड केंटे परसों धिस वॉलेट विल सूट जहां तो बने परस न No प्रेफर कर दे आउँ प्संद कर दे आ उन्न से क्थी लबना यहाँ नाचरल मटेरियल उन देखो परस के डेज़ milk हो अधा जहां तो नाचरल मटेरियल तो बने के नाचरल माटेरियल नही है जहांके से होर चीज दा बने आए तो उन नैचरल मेटीरियल नहीं है जिदा नायलोन दा तो नैचरल की या चमड़ा चमड़ा कुदरतों मिल दा जानुरा दी खालतों बन दा तो उन असी नैचरल मेटीरियल देखना है तो आसी वो बड़े रामना लब सकते है तब पहिला जड़ा एए है न इत्थे एज केंदा किपलिंग ट्रेवल डॉक ट्रेवल डाकुमेंट होल्डर ये कोई वालेट है परस है उदी विशेश्टा में दसी है जो की फीचर नहीं ते केंदा मेड ओफ नाइलोन नाइलोन जड़ेग यूँ दी और नैचरल नहीं दी फैक्टरी जे वेच आप बनाये जांदे दे रेशे ये नैचरल मेटीरियल नहीं है ये आर्टिफिशिल मेटीरियल है केमिकोस तो बनदा है अपना फिर अगले में जिर्णा पहला नहीं लबके रख्या है वेच में तो नहीं दस्ता है तो आँ देखो D वाला जिर्णा के मैं पहले नहीं पढ़के रख्या है दिस वालेट कम्स इन स्मूथ ब्लेक लैदर तो लैदर आगया है लेदर सबनों पता कि नैचुरोल है इस करके तो अड़ा जवाब डी देखो एक वर्ड असी फड़या उदा असी सोचिया कि इन्हों होर की कह सकदें आपां ते इस प्रिकना आपां चाटपट जवाब लाब लेया तुसी एड़ा दे क्वेश्चना दी प्रेक्टिस तुसी कर लोगे ना चाओदा पंदरा देन ते ए आठ क्वेश्चन है ना विचे राम ना तुसी चार याँ पांच ठीक कर सकदे क्वेश्चन नंबर दो देखिए यूजर्ज ओफ दिस वालेट डू नाट नीट टू वरी अबाउट टेकिंग इट आउट इन दी रेन यूजर्ज ओफ दे वर्तन वाले यानि कि लोग ये ओ लोग ने जिनानों टेंशन कोई नहीं आगी अपना पर्स नों बार बारिश चले जान चे उनानों कोई फिकर नी जे पर्स उना था मार बार मीच भी चला जावे यानि कि गल्ला हो जाए यानि कि फिर एओ परा होगा ज़िए ओ पर्स नी गल्ल होगी जड़ा वाटर प्रूफ है तो आपना इचो वाटर प्रूफ वेखला ना केड़ा तो साड़ा ओदे ना ले मेल खाजाना तो मैं तो आपनों दसना केड़ा आएगा असर तो ए देखो में को जवाब दा बी है लाइफ वेंचर मिनी ट्रेवल दिस इज़ वाटर प्रूफ वालेट तो वाटर प्रूफ यानि कि बारिश बारिश चे पाणी पाणी दा सर नहीं दा देख वाटर रूफ है जवाब दो अड़ा बी तो उन्तुसी मेरी गल्दनल सहमत होगे होगे मान गे होगे कि ए उटा उक्खा कमनी जेना तो ही सोच के बैठे हो जे तो अनू चार बैंड चाही देना है ते एस तरहां दे क्वेश्चन आदी प्रैक्टिस कर लो जे तो आठे चार बैंड अराम नला जानगे जे अपन थोड़ी जी मेने तो हूर कर लिया थी अपन खाली थावावी देखो हर टेस्ट दे विच शे साथ खाली थावावाज लोकेशन ओफ रेस्टाना चलाउन वरी कंपनी दे यह ढिना तो हूरेए का रेस्टाना काफे चलाओं दे, रेस्टराँ चलाओं दे, as concessions in airports, trains, stations, and other busy environments around the country. इनना अलग-अलग थामादे अपने चलाओं दे, इसकार के इसे कोई जवाब तो अजहाजी नहीं है, इनना नहीं किया कि इनने याँ थामादे अपने रेस्टराँ चलाओं दे, याँ वी करंटली है वे वेकेंसी फारे फूड प्रेपरेशन असिस्टेंट इन आवर रेस्टराँ के अंदा एक जगा ते वेकेंसी है, यह थे बंदे चाहिए देने, वो जगा याँ एट लॉक्सले स्टेडियम, सर्विंग फुटबाल फैन्स एंड कॉंसर्ट गोवर्स, चलो, तो जगा दा ना की है, लॉक्सले स्टेडियम, उन आपा इधर क्वेस्चिन्स वाले पासे आउना है, उपर ते आननल देखो सानु किया, वन वर्ड ओनली, अपा एक की शब्द जवाब देना है, उन आपा इधर की करिये के साथ एक वर्ड न सरजे, तो लॉक्सले नू ही चट देना है, या ते स्टेडियम लिखना है, स्टेडियम एक जगा दना जिते सारे प्लेर होंदे, लॉक्सले तो नहीं पता चलदा कुछ, स्टेडियम तो क्लेर हो जोगा, तो लॉकेशन ओफ ए रेस्टराँ इन ए स्टेडियम, ए आंसर आएका साथा, उस तो बाद करना है, रिक्वार्मेंट्स की इन है, जैसे बंदेनों तुसी रखना नोकरी दे, एक उसे बंदेनों नोकरी दे रखना परेक कर ले, रेस्टराँ जो बंदा चाहिए थे, रिक्वार्मेंट की ओदे, कोल की की होना चाहिए थे, कि अन्दा तियर्बा होए, अबिल्टी टू, मल्टी टास्क, मतलब एक को समय किने किने कम कर सेगे, चाव भी बना ले, खाना भी बना ले, मस्ट इंजोई वर्किंग इने डैश, उन्नों मज़ा होना चाहिए था, एस मोहल दे विच, वर्किंग इने डैश, इंजोई मेने मज़ा करना, तो मैं इत्थे आंस सर पहला लब ले था, तो तानों दसना में किनना सौखा सी लबना होन्नों, कहनता है, यू को ना जिसे बंदे ने नोकरी ले नहीं होने इत्थे हों इत्थे खड़ दे हैं, यू मस्ट भी ये मल्टी टास्क और ने पहलना कहाता है, फास्ट पेस्ट एन्वार्मेंट, वर्किंग इने फास्ट पेस्ट एन्वार्मेंट, अच्छा डजवाब नहीं आया, it goes without saying that, working as an effective and supportive member of a team, is essential, so you need to be happy in this type of work, happy means enjoy, तिहां दे को तुसे तुँ अनूना team वेचे कम करना ता डिली जुरूरी है, member of a team, तो इत्थे आओ, must enjoy working इने team, enjoy मतलब happy उत्थे आगया सी, तो वर्किंग इन्ने, तुसी केरे महल चे काम करना है, वर्किंग इन्ने, टीम, तो टीम जेते तो अड़ा जवाब आओगा, एद भी तान थोड़ी जी प्रैक्टिस करनी पेगी और यह तो अड़ा, जो अड़ा हल हो जावेगा, इस तो इलावा कई वारी सानू कई हिंट मि दिखिया होए, उस तो अगले जड़ा वर्ड है, लगबग ओ वर्ड आन दे, 90% चांसे जून देने कि ओही वर्ड आएगा, ब्लैंक दे विच, जे कुछ नहीं लबदा थे इन्ना नो लबओ, तो ओधे अगले जड़ा वर्ड हैगा, उन्हों उते फिट करके, ते फिर ला जाने कि ने केड़ी गल गई, तो जिस तरह आई थे साड़ एबी, सी, डी, ये कुछ विग्यानी का दे नाम है, ये साइंटिस्ट आँजा, रिसर्चरा दे नाम लें, तो इन्ना ने की की क्या, जो क्या, वो इत्थे लिखे है उपर, असी इन्हों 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 पांचे वरी आए, तो इदा मतलब ये जे पांचे वरी जे के रिसर्चर दा नाम आ गया, तो कड़ो, ओदा एक क्वेस्चन ते इत्थे बनियाई होगा, तो तुसी की करो, कि ओदा ही नाम, जिदा चारा जाद दे नाल, ए, ए लगा दो, तो चारा वे चो एक करते ठीक तो भाड़ा होई जेगा, जिदा उने बिल्कुल समझनी होंदे तो तो उसी एक तरीका नाल, भी एक स्कूर तो सी अपना वेदा सकते हो, तो तो जयादो एक स्कूर दा बड़ा मुल है, जो तुसी चार साध्बेड चार बैंड़ा दा करदे पए, ग करदे पर दे कर दे पयो यह 100% गाले सही है तुसी इस तरीके ना तुका मार के जवाब लब सकते हो, एक ठीक कर लोगे मेभी एक या दो भी हो सकते ज़्यादा ठीक नहीं है चहोनगे पर खाली शड़न नालो यह तरीका पनाना ज़्यादा बदी है सो दोस्तो इस तरीके दिन आल तुसी 16-17 क्वेश्चन ठीक कर सकते हो जिर वे चो आठ नाव क्वेश्चन बिलकुल तुसी तुका मार के ते बाकी दे 5-6 क्वेश्चन जड़े है वो थोड़े जे एफर्स करके 15 वी मेंट दी पढ़ाई करके रोज ते कर सकते हो तो मिनू उमीर है कि तो अनुए वीडियो खूँब अच्छी लगी होएगी जे चंगी लगी है ते कमेंट बॉक्स चे मिनू जरूर लिएओ मिनू इस तरह मोटिवेशन मिलेगी ते मैं खुर वदिया वदिया वीडियो तो अड़े लेकर आँ माँगा तन्वाल